साथ हज़ाटा के बाड़ी है, सुत्तुर हज़ाटा के कुल नम ममतव एनरजी ने मंगलवार को इस ग्रांट को साथ हज़ार उपए से बढ़ा का सतर हज़ार उपए कर दिया है, अब हर साथ दुर्गा पूजा कराने वाले कलब को दस हज़ार उपए जादा मिलेंगे, कोलकता में पूजा कमेटियों के साथ खुई बैठक में मम अममतव ए बनेजी ने एलान किया कि अब कमेटियों को पूजा के दौरान विजली की बिलकार सिर्फ एक चोथाई पैसा ही देना होगा बाकी का पैसा राज्य सरकार देगी मम्ता बनेजी ने पूजा कमेटियों को रहात देते हुए उन से पूजा के दौरान सुरक्षा का विशे ध्या ब्लोग नहीं होना चाहिए और रोड बीबंद नहीं की जानी चाहिए एईनी तो और कोटके स्टोटके से चुली आभी आमें जाने किचु कीचु आर्शाला वाईरे भोशे हाँचे कालके इगी आट्टा पी आएल ठुगवे फथ में शुरू कोड़े छिलाम पोचीशा जात दिये तार पुरे कोभीड होलो पर पद्धु बछोर खुब कश्चो करे पुजो करत तो हुए छिलो ताही आमना पंचेस जेट्टा का कोड़े छिलाम पुजो पंडाल पर महरवान हुई सीमम दबरजी साथ हजार से बढ़ा का सत्तर हजार देने का फैसला और साथ इसाथ विजली में कटोती का एलान इससे पहले इमामों और मोईजिन और पुरोहित को 500 बढ़ाने का किया था एलान दुर्गा पुजा कराने वाली कमेटियों को सरकार की तरब से साथ हजार रुपे मिलते थे पश्यम मंगाल सरकार ने इसमें दस हजार रुपे की बढ़ उतरी करते हुए से सत्तर हजार रुपे प्रतिवर्स कर दिया है इसके अलाबा ममतब अनरजी ने एलान किया कि अब कमेटियों को विजली बिल का भी एक चौताई ही देना होगा ममतब अनरजी ने मंगलवार को इस ग्रांट को साथ हजार रुपे से बढ़ा का सत्तर हजार रुपे कर दिया है अब हर साथ दुर्गा पूजा कराने वाले क्लब को दस हजार रुपे जादा मिलेंगे कोलकता में पूजा कमेटियों के साथ वी बैठक में ममतब अनरजी ने कहा कि राज्य सरकार ने मंदिर कमेटियों को मिलने वाले ग्रांट को बढ़ाने का फैसला लिया है और अब हर कलब को 60,000 की जगे 70,000 रुपे मिलेंगे साथ इसाथ पूजा कमेटियों को मिलने वाली रासी में बढ़ोतरी के लावा ममतब अनरजी ने उन्हें एक और रहत दी है ममताबनेजी ने एलान किया कि अब कमेटियों को पुजा के दौरान विजली की बिलकार सिर्फ एक चोथाई पैसा ही देना होगा बाकी का पैसा राज्य सरकार देगी ममतबनेजी ने पुजा कमेटियों को रहात देते हुए उनसे पुजा के दोरान सुरक्षा का विशेज ध्यान रखने की बात कही। उन्होंने कहा कि आने और जाने के लिए अलग-अलग दरवाजे पंडालों में होने चाहिए ताकि भीड इकटा ना हो सके। ममतबनेजी ने कहा कि पुजा पंडाल के कारण्ट ट्रांसपोर्ट सिस्टम ब्लॉक नहीं होना चाहिए और रोड भी बंद नहीं की जानी चाहिए। क्राण चाहिए। खिदिरपूर केमाल which is designed as a world class mall is the outcome of endless effort of our experts combined with modern superb techniques and new age design book now